विवान और ईशानी बालकनी में खड़े खड़े बातें कर रहे थे। विवान ने कहा, मैं अदिति से बहुत प्यार करता हूँ। ये सुनकर ईशानी के चेहरे पर उदासी आ गई। वो सामने देखने लगी। विवान भी सामने ही देखने लगा। वो दोनों खामोश थे। विवान जानता था कि उसे ही इस खामोशी को तोड़ना होगा। वो जाने कितने दिनों से इसी पल से बच रहा था। इसलिए वो कभी ईशानी के साथ अकेले में बात नहीं करता था। वो जानता था कि ऐसे किसी पल में उसे ईशानी के अनकहे सवालों के जवाब देने होंगे। पर अब जब ये पल आ गया था तो अब उसे इसका सामना करना ही था। वो सोच रहा था, मुझे आज ईशानी से खुलकर बात कर लेनी चाहिए। शायद इससे मेरे दिल का बोझ कुछ कम हो जाए। उसने ईशानी की ओर देखा, जो अब भी दूर डूबते हुए सूरज को देख रही थी। इसी वक्त अदिति भी घर आ चुकी थी। वो देर से आने का बोलकर गई थी, पर जल्दी आ गई थी। अपने ऑफ़िस में बैठकर जब उसने ठंडे दिमाग से सारी बातों के बारे में सोचा तो उसे लगा कि वो गलत है। उसने बेकार में विवान और ईशानी दोनों का ही दिल दुखा दिया। विवान तो पता नहीं कितनी बार उसे बता चुका है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ़ उसी को प्यार करता है। वो ही उस पर यकीन नहीं कर पा रही है। पर बस अब ऐसा नहीं होगा। अदिति सोच रही थी, आज जल्दी घर जाकर ईशानी और विवान दोनों को सॉरी कहूँगी। फिर हम साथ में डिनर करेंगे और अपने सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे। यही सोचकर वो जल्दी आ गई थी। जब वो अपने कमरे की ओर जा रही थी तो उसने बालकनी से आती विवान की आवाज़ सुनी। वो हैरान थी कि विवान आज इतनी जल्दी आ गया था। दूसरी बात जो उसे हैरान कर रही थी वो ये कि इस वक्त वो किसके साथ बात कर रहा था, क्योंकि वो खुद तो अभी अभी आई थी और ईशानी भी इतनी जल्दी नहीं आती है। तो फिर ये कौन है? फिर उसने खुद ही इस बात का जवाब सोचा। ज़रूर कुछ होगा, मैं जाकर देखती हूँ। वो बालकनी के दरवाजे के पास पहुँची, तभी उसने सुना, विवान धीरे से बोला I am sorry Ishani. Ishani का नाम सुनकर अदिति के पैर वहीं रुक गए। इसका मतलब विवान ईशानी से बातें कर रहा है। वो वहीं खड़ी होकर उनकी बातें सुनने लगी। ईशानी ने विवान की ओर देखते हुए पूछा, सॉरी, पर किस लिए? विवान बोला, ईशानी, तुम जानती हो कि मैं सॉरी क्यों बोल रहा हूँ। जो भी हुआ उसके बाद ईशानी उसकी बात को काटते हुए बोली, रहने दो विवान, वो सारी बातें हो चुकी हैं और उसके लिए तुम पहले ही सॉरी बोल चुके हो। अब फिर से ये सब कहने का क्या मतलब? विवान ने कहा, नहीं, मैं तुमसे उस बात के लिए सॉरी नहीं कह रहा हूँ, बल्कि इसलिए कह रहा हूँ कि मुझे जब सबसे ज़्यादा तुम्हारा साथ देना चाहिए था, तब मैं तुम्हारे साथ नहीं था।
और आज भी अगर मैं चाहूँ तो भी तुम्हारा साथ नहीं दे सकता। ईशानी एक टक उसकी ओर देख रही थी। उन दोनों को ही अदिति के आने की भनक नहीं लगी थी, जबकि अदिति को उनकी बातें साफ़ साफ़ सुनाई दे रही थी। विवान आगे बोला, ईशानी, तुम नहीं जानती मेरे दिल पर कितना बड़ा बोझ है। तुम्हें जब भी इस तरह देखता हूँ तो मन ही मन खुद को कोसने लगता हूँ। लगता है मैंने क्यों तुम्हारा वेट नहीं किया, क्यों मैं आगे बढ़ गया? इतना आगे कि अगर मैं चाहूँ तो भी तुम्हारे पास नहीं आ सकता। तुम्हें ये सब कुछ सहने के लिए मैंने अकेला छोड़ दिया। मैं तुम्हारे प्यार के लायक नहीं था। तुम्हारे क्या, मैं किसी के भी प्यार के लायक नहीं हूँ। पहले मैं तुम्हें नहीं समझ पाया और अब मैं अदिति के साथ भी ठीक नहीं कर रहा हूँ। अदिति बहुत गौर से उसकी बातें सुन रही थी। विवान अपनी धुन में कहता जा रहा था। वो बोला, अदिति ने उस वक्त मेरा हाथ थामा जब मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं बचा था। उसने एक बार फिर से मेरी लाइफ में रंग भर दिए। जब से तुम वापस आई हो, मैं तुम्हारे बारे में सोचता रहता हूँ। तुम्हें लेकर मेरे दिल में अजीब सी फीलिंग है, जिसे मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। क्या यह अदिति के साथ गलत नहीं है? उसके रहते मैं तुम्हारे बारे में इस तरह से कैसे सोच सकता हूँ? मैं क्या करूँ यार? तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? बहुत अजीब सी उलझन में फंस गया हूँ। विवान रेलिंग पर हाथ रखे खड़ा था। ईशानी ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखा और बोली, विवान, तुम्हें ये सब सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों खुद को इतना टॉर्चर कर रहे हो? अपने दिल से इस बोझ को हटा दो। मुझे तुमसे कोई भी शिकायत नहीं है। अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो वो भी शायद ऐसा ही करता। और रही बात मेरी तो मुझे अकेले रहने की आदत हो गई है। और मैं खुश हूँ कि कम से कम एक दोस्त के नाते ही सही, पर तुम मेरे साथ तो हो, मेरे लिए इतना ही बहुत है। विवान ने उसकी तरफ़ देखा और बोला, ईशानी, मैं जानता हूँ ये सारी बातें कहना बहुत आसान है, पर जिस पर बीतती है, वही उस तकलीफ़ को समझता है। तुम पता नहीं ये सब कैसे सहन कर रही हो, और मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। अदिति मेरी लाइफ में तब आई जब मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था, बहुत दर्द में था। उसने न सिर्फ़ मुझे संभाला, बल्कि हर कदम पर मेरा साथ दिया। आज जब मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो मुझे लगता है मैं उसके साथ गलत कर रहा हूँ। और जब उसके साथ होता हूँ तो लगता है तुम्हारे साथ गलत कर रहा हूँ। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। मैं क्या करूँ? मैं तुम्हें खुश देखना चाहता हूँ। जो कुछ आज तक तुम्हारे साथ हुआ है, उसके बाद तुम्हें ऐसे अकेले देखकर मुझे बहुत बहुत तकलीफ़ हो रही है।
पर मैं अदिति का हस्बैंड हूँ और उसके रहते मैं तुम्हारे बारे में इस तरह से नहीं सोच सकता। अदिति ने जो कुछ अभी अभी सुना था, उसके बाद उसके उस डिसीज़न की धज्जियाँ उड़ गई थी, जो उसने अभी कुछ देर पहले लिया था। जहाँ खड़ी थी, वहीं से पलट गई और अपने कमरे में आ गई। उसके कदम बहुत भारी हो गए थे। उसे यकीन करने में बहुत मुश्किल हो रही थी कि उसने जो भी सुना था वो सही था। वो सब सच में विवान ने ही कहा था। उसका दिल बैठ गया था। इधर अदिति से बेखबर विवान बोले जा रहा था। ईशानी, मैं जानता हूँ कि अब जो मैं कहने जा रहा हूँ उससे तो बहुत तकलीफ़ होगी, पर मैं अदिति से बहुत प्यार करता हूँ। वो मेरी ज़िंदगी है। कई दिनों से मैं अपने आप से ही लड़ रहा हूँ। मेरे दिल में तुम्हारे लिए फ़िक्र है, पर प्यार नहीं। प्यार मैं सिर्फ़ अदिति से ही करता हूँ। ईशानी ने उसकी ओर देखा और एक फीकी सी मुस्कान के साथ बोली, मैं जानती हूँ विवान, तुमसे एक बात कहूँ, जब तुम मुझसे इतना ही प्यार करते हो तो उसका दिल क्यों दुखा रहे हो? पार्टी के लिए हाँ कह दो विवान, तुमने मेरे बारे में सोचकर ना कहा था ना, अब मैं ही तुमसे कह रही हूँ कि तुम अपनी खुशियों को उसी तरीके से मनाओ जैसे तुम अब तक मनाते आए हो। प्लीज़ विवान। विवान ने उसकी ओर देखा और बोला, thanks Ishani, मुझे समझने के लिए और माफ़ करने के लिए। इतना कहकर विवान वहाँ से अपने रूम की ओर चल दिया। ईशानी उसे जाते देखकर कुछ सोच रही थी। विवान जैसे ही रूम में आया, उसने देखा आदिति पहले से ही रूम में थी। वो चेंज करके बेड पर लेटी हुई थी। विवान उसके पास जाता हुआ बोला, अरे अदिति, तुम कब आई? कुछ बताया ही नहीं। वैसे तुम तो आज लेट आने वाली थी ना? अदिति ने बैठते हुए कहा, हाँ, वो काम जल्दी खत्म हो गया तो मैंने सोचा कि जल्दी चलती हूँ। वैसे तुम आज जल्दी कैसे आ गए? विवान उसके पास बैठते हुए बोला, मेरा तो आज काम में मन ही नहीं लग रहा था, बस इसीलिए जल्दी चला आया। अदिति ने हम्म कहा और फिर चुप हो गई। विवान उसे बहुत गौर से देख रहा था। उसके चेहरे पर उदासी साफ़ नज़र आ रही थी। विवान ने उसका हाथ पकड़ा और बोला, अभी भी नाराज़ हो? अदिति उसकी आँखों में देखते हुए बोली, नहीं। विवान ने उसके हाथ पर किस किया और बोला, I am sorry जान, मैं जानता हूँ कि मैंने तुम्हें बहुत हर्ट किया है। तुम सही थी, ईशानी के कारण हमें अपनी खुशियों को सैक्रिफाइस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट अभी अभी मैंने उससे भी साफ़ साफ़ कह दिया है कि मैं अपनी अदिति से बहुत प्यार करता हूँ और उसके लिए अब मेरे दिल में कोई जगह नहीं है।
अदिति ने एक बार फिर से उसकी आँखों में देखा और पूछा अच्छा तुमने सच में उससे ये कहा? विवान ने भी उसकी आँखों में देखते हुए जवाब दिया, हाँ जान, मैं इस किस्से को खत्म कर देना चाहता था। मैं नहीं चाहता था कि उसके दिल में मुझे लेकर थोड़ा भी डाउट रहे, इसलिए उससे साफ़ साफ़ बात करनी ज़रूरी थी। तुमने सुबह मुझसे जो सवाल किए थे, उसके जवाब मैंने ईशानी को दे दिए हैं। अब मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई डाउट नहीं है। मेरे दिल में सिर्फ़ तुम हो, सिर्फ़ तुम, और कोई नहीं, ना कोई और हो सकता है। इतना कहकर उसने अदिति को गले से लगा लिया। अदिति उसके गले लगे हुए सोच रही थी, विवान, अब तुम मुझसे झूठ भी बोलने लगे हो। मैंने तो तुम्हें कुछ और ही कहते सुना था, जिसका सीधा सीधा मतलब यह है कि तुम मजबूरी में मेरे साथ हो, क्योंकि अब हमारी शादी हो चुकी है और मैंने तुम्हारा साथ दिया है, इसलिए तुम्हें भी मेरा साथ देना पड़ रहा है। तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो, बल्कि एक तरह से मेरा एहसान उतार रहे हो। तुम आज भी ईशानी से प्यार करते हो। अगर तुम्हें मौका मिलता तो तुम शायद फिर से ईशानी की लाइफ में चले जाते। विवान ने उसे खुद से अलग किया और उसके गालों पर हाथ रखते हुए बोला, जान, अब हमारे बीच कभी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। अब से हमारे बीच सिर्फ़ प्यार होगा। अच्छा चलो, अब बताओ कि हमारी एनिवर्सरी को किस तरह से सेलिब्रेट करें। अदिति ने बुझे मन से कहा, नहीं विवान, इस बार रहने देते हैं, अगले साल देखेंगे। विवान ने उसे मनाते हुए कहा, जान, तुम अभी भी गुस्सा हो? अदिति बोली, नहीं, मैं गुस्सा नहीं हूँ, पर मेरा मन नहीं कर रहा है सेलिब्रेट करने का। विवान बोला, ठीक है, जैसा तुम्हें ठीक लगे। अगर तुम्हारा मन नहीं है तो हम सेलिब्रेट नहीं करेंगे, पर तुम पक्का मुझसे नाराज़ नहीं हो ना? अदिति ने कहा, हाँ, नहीं हूँ। अच्छा विवान, क्या मैं कुछ दिनों के लिए मम्मी पापा के पास जा सकती हूँ? विवान ये सुनकर हैरान हो गया। उसने पूछा, मम्मी पापा के पास? अचानक क्यों? क्या हुआ? वहाँ सब ठीक है ना? अदिति बोली, हाँ सब ठीक है, बस बहुत टाइम से वहाँ नहीं गई हूँ ना तो मन कर रहा है। विवान बोला, वो तो ठीक है जान, पर तुम्हारे बगैर मैं कैसे रहूँगा? और अभी उसका क्या होगा? अदिति ने कहा, अभी को मैं अपने साथ ले जाऊँगी और तुम कुछ दिन मैनेज कर लेना, और फिर तुम यहाँ अकेले तो हो नहीं, ईशानी है ना तुम्हें कंपनी देने के लिए। विवान समझ रहा था कि अदिति के दिमाग में क्या चल रहा है। उसने अपने दोनों हाथों को उसके कंधों पर रखा और उसे खुद के थोड़ा करीब लाते हुए बोला, अदिति, तुम्हारी जगह कभी कोई नहीं ले सकता।
तुम मेरी साँसें हो, मेरी धड़कन हो। तुम्हारे बिना मैं जी नहीं सकता, और ये बात तुम भी जानती हो। बस पता नहीं क्यों इस पर यकीन नहीं कर पा रही हो। अदिति ने उसके हाथों को खुद पर से हटाया और बोली, यकीन तो मैं आज भी तुम पर खुद से ज़्यादा करती हूँ विवान, पर जो मेरे सामने है, उसे देखकर अपनी आँखें भी नहीं मूंद सकती। इसी यकीन के कारण ही तो मैं ईशानी को इस घर में लेकर आई थी, क्योंकि मुझे यकीन था कि मेरा विवान सिर्फ़ मेरा है। वो मुझे छोड़कर किसी और के बारे में कभी सोच भी नहीं सकता। विवान बोला, ये सच है अदिति, मैं सिर्फ़ तुम्हारा ही हूँ और हमेशा तुम्हारा ही रहूँगा। ईशानी मेरा कल थी अदिति और मेरे कल का बहुत बड़ा हिस्सा थी, इसलिए मेरे दिल में उसके लिए फ़िक्र है। मुझे उसे देखकर बुरा लगता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उससे प्यार करता हूँ या तुम्हारे लिए मेरे दिल में जगह कम हो गई है। मेरी हकीकत तुम हो अदिति। अदिति उसकी बातों पर यकीन करना चाहती थी, पर अगर वो इस वक्त सच बोल रहा था तो वो क्या था जो उसने थोड़ी देर पहले सुना था?